Hello guys, welcome back to micro online service Ashta. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं navodaya vidyalaya के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, सिक्स क्लास का जो एडमिशन के फॉर्म चल रहे हैं उसकी पूरी प्रोसेस दिखाने वाला हूं। इसमें आपको कहीं पर भी कोई भी समस्या ना आए, इसलिए आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। एक लाइक जरूर कर देना अगर वीडियो अच्छा लगे तो। यहाँ पर देखेंगे online application form, admission form six class के लिए जो फॉर्म है चौबीस पच्चीस, पच्चीस छब्बीस का जो फॉर्म है ये आवेदन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर आपके सामने इसके लिंक भी दी गई है, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है, click here to registration six class. ठीक है, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं ना, तो जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पूरा कुछ जानकारी रहता है, इसको फिल करना होगा। इसमें लिखा गया है कि क्या आप पहले से पांचवी क्लास में 2024-25 में आपने आवेदन किया नहीं किया है, तो इसे नो करेंगे। इसके बाद में अर्लियर, इसमें क्या इससे पहले आपने जे एन एस टी में आपने फॉर्म भरा था, नहीं, इसको यहाँ पर नो कर देंगे। क्या आपने प्रोस्पेक्टेशन, जो भी फॉर्म की प्रोस्पेक्टेशन है इसको पढ़ लिया है, यस करेंगे। इसके बाद में यहाँ पर दिया है फिफ्थ क्लास के जो फॉर्म है उसको आपने अच्छे से पढ़ लिया था, ठीक है, इसके बाद में यस करेंगे। अब यहाँ पर पूछा गया है इसमें कि आपका जो स्कूल है इसके द्वारा जो मास्टर के द्वारा सर्टिफिकेट दिया गया वो लेके आए हैं, यस करेंगे। यहाँ पर लिखा गया है कि आपका जो जिला है उसके अनुसार आप गृह जिले से हैं तो यस करेंगे। अब यहाँ पर जो है आपका जो आधार कार्ड के लिए यस करेंगे, नंबर डालेंगे आपका आधार कार्ड के, सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपको छह अंक का एक ओटीपी आपके पास आ जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे ओटीपी आपको सबमिट कर देना है। ओटीपी सबमिट करने के बाद में इसे यहाँ से आगे बढ़ाएंगे, राइट। जैसे आप यहाँ से आगे बढ़ाते हैं, आगे बढ़ाने के बाद में यहाँ पर एक आपके सामने पूरा फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर देखेंगे आपका जो navodaya vidyalaya का फॉर्म है, यहाँ पर सबसे पहले आपका गृह स्टेट आपको सिलेक्ट करना होगा। ऑफकोर्स आप मध्य प्रदेश से हैं तो आप मध्य प्रदेश करेंगे, जो भी आपका स्टेट है वो करना होगा। गृह आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में आपका आवासीय स्टेट कौन सा है, आवासीय डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, ये सब आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर अब आपका जो आवासीय जो ब्लॉक लगता है, ब्लॉक जो भी लगता है, इनमें से आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखेंगे विद्यालय का नाम आपको टाइप करना होगा। जी हाँ, आपकी मार्कशीट के अनुसार आपको टाइप करना होगा, ठीक है। जो भी स्कूल का नाम है, जैसे हमने जो स्कूल का नाम है यहाँ पर हम टाइप कर दिया। कैंडिडेट का नाम आधार कार्ड के अनुसार ही आ जाएगा ऑटोमेटिकली। मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर टाइप करना होगा। डेट ऑफ बर्थ भी ऑटोमेटिकली आधार कार्ड से आ जाएगी। आपको जीमेल आईडी आपको टाइप करना होगा। मदर नेम आपको टाइप करना होगा। फादर नेम ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली आपके आधार कार्ड से आ जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर देखें गार्जियन की बात करें तो गार्जियन में फादर ही होते हैं पूरा देखरेख करने वाले, तो फादर का नाम यहाँ से कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर लिख सकते हैं या फिर टाइप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे जो भी फादर का नाम आपका है वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। आगे क्या रिलेशनशिप है तो फादर लिखेंगे। यहाँ पर आगे आपको नेशनैलिटी वगैरह सब आपके सामने आ जाएगी। जो भी आपका चिन्हित रहता पहचान चिन्ह, मोल ऑन फेस है, राइट हैंड जो भी कुछ है तो वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, मेल फीमेल जो भी कुछ है। इसके बाद में जो भी कैटेगरी आपकी बनती है उस कैटेगरी को आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है।
कैटेगरी सिलेक्ट करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आगे बढ़ेंगे। एड्रेस आपका आधार कार्ड के अनुसार ही आ जाएगा, पिन कोड आधार कार्ड के अनुसार आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, कौन से लैंग्वेज में कौन सी भाषा में आपको परीक्षा देना है, हिंदी इंग्लिश जो भी कुछ है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो ये वाली जानकारी है इसमें यहाँ पर देखेंगे क्या आप विकलांगता में आते हैं, अगर आते हो तो यस करें, अदरवाइज छोड़ दें। कौन सा धर्म है आपका उसे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर देखेंगे कि आपका जो एनुअल इनकम है फादर की वो आपको यहाँ पर टाइप कर देना है, जो भी आपके आय प्रमाण पत्र में है उसके अनुसार। अब यहाँ पर आपका जो स्कूल है वो आपको जैसे third class, fourth class, fifth class जो भी आप रनिंग में हो या तो स्कूल का नाम आपको यहाँ पर गांव का नाम सबसे पहले आपको तीनों जगह लिख लेना है, ठीक है। इसकी तीनों जगह टाइप कर देना है, जैसे हमने तीनों जगह यहाँ पर टाइप कर दिया, राइट। अब यहाँ पर जो आपका स्कूल का नाम है उसे भी आपको तीनों जगह आपको टाइप कर देना है। जैसे यहाँ पर आपका कौन सी क्लास में आपने थर्ड क्लास, फोर्थ क्लास और फिफ्थ क्लास में आपका बच्चा पढ़ रहा था, तो जो भी स्कूल में पढ़ रहा था उस स्कूल का नाम आपको यहाँ पर टाइप कर देना, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे ये स्कूल का नाम हमने यहाँ पर पूरी तरह से टाइप कर दिया है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे रिकमेंडेशन, तो इसको आपको कुछ भी नहीं करना है, not recommended या ऐसा कुछ नहीं करना है। यहाँ पर बात करेंगे कि अर्बन या फिर रूरल, तो आपका जो स्कूल है वो ग्रामीण क्षेत्र में है या फिर शहरी क्षेत्र में है। अगर शहरी है तो अर्बन करेंगे, ग्रामीण क्षेत्र में है तो रूरल करेंगे, ठीक है। चलिए आगे की जो प्रोसेस है उसे समझ लेते हैं। यहाँ पर ये तक पूरी जानकारी आ गई है। इसके बाद की जो यहाँ पर ईयर वगैरह है ये आपको कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे कुछ जानकारी जो हमने स्टार्टिंग में दिया था अंडरटेकिंग में, तो सारी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर जो फोटोग्राफ अपलोड करना है कैंडिडेट का, मतलब बच्चे का फोटो आपको यहाँ पर 10 से लेकर 100 केबी के बीच में आपको अपलोड करना रहेगा। यहाँ पर बच्चे का सिग्नेचर आपको अपलोड करना रहेगा 10 से लेकर 100 केबी के बीच में। यहाँ पर आपको देखना है कि आपके जो पेरेंट्स है उनके सिग्नेचर 10 से लेकर 100 केबी में, और ये वाला जो सर्टिफिकेट आप स्कूल से लेकर आए थे वो आपको यहाँ पर 50 से लेकर 300 केबी के बीच में अपलोड करना है, ठीक है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बच्चे का फोटो हो गया, बच्चे का साइन हो गया। थोड़ा सा नीचे करेंगे तो यहाँ पर फादर्स या मतलब पेरेंट्स के सिग्नेचर और जो सर्टिफिकेट आपने यहाँ पर स्कूल से लेकर आए वो। चलिए इसके बाद में यहाँ पर जो जैसे आप नेक्स्ट करते हैं तो नेक्स्ट करने के बाद में आपके सामने ऐसी Preview आपको देख लेना है, मतलब जो आपने फॉर्म भरा है उसमें किसी भी प्रकार की कोई समस्या तो नहीं है। अगर कोई समस्या है तो आप यहाँ से एडिट का ऑप्शन भी उसमें दिया जाता है। नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने पूरी जानकारी देखने को मिल जाएगी। अगर आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो जाती है तो आप यहाँ पर एडिट वाला ऑप्शन जो है इसके ऊपर क्लिक करके आप उसमें सुधार कर सकते हैं, ठीक है। ये सब कंप्लीट होने के बाद आपको फाइनल सबमिट कर देना है। जैसे आप फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन को लेंगे तो यहाँ पर पूछा जाएगा क्या आप फाइनल सबमिट करना चाहते हैं। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, एप्लीकेशन नंबर सब आपको दिखने लग जाएगा। यहाँ पर आपकी जो प्रिंट आउट है इसके सामने यहाँ पर आपको क्लिक करना है तो प्रिंट आउट आपके सामने निकल जाएगी। तो दोस्तों इसी प्रकार की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। आपका दिन शुभ रहे।